हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel success with MBS classes में। स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे trigonometry के जो दो अपने पोर्शन यानी दो जो लेक्चर हो चुके थे उसमें आज हम कर रहे हैं तीसरा लेक्चर trigonometry का। और उसके अंदर हम पढ़ेंगे बेटा जितने भी फॉर्मूलाज हैं वो फॉर्मूलाज कैसे बने हैं, कौन कौन से हैं, वो सारे के सारे हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। तो जुड़े रहना है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो थंब इंप्रेशन यानी लाइक का बटन जरूर प्रेस करना बेटा। तो जो राइट एंगल ट्रायंगल होती है उसके अंदर ये जो साइड है बेटा इसको हम बोलते हैं हाइपोटेनियस। क्या बोलते हैं इसको? हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है। इसको हिंदी में बोलते हैं बेटा कर्ण, ये होता है कर्ण। ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं बेटा आधार यानी बेस। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं हम? बेस बोलते हैं। और ये जो वर्टिकली लाइन है इसको हम बोलते हैं बेटा लंब, यानी इसको इंग्लिश में बोला जाता है बेटा परपेंडिकुलर, ठीक है। क्या बोला जाता है इसको? परपेंडिकुलर। ये तीन चीजें थी अपने पास। कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल अगर ए बी सी है तो उसके अंदर अपने को पता है कि जो ये लाइन होती है इसको हम बोलते हैं हाइपोटेनियस यानी सॉरी कर्ण। ये अपने पास परपेंडिकुलर यानी लंब और ये आधार यानी बेस होता है। और आपने ये फॉर्मूला पढ़ा था trigonometry के अंदर, जितने भी अपने पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, साइन है, चाहे कोस है, चाहे टेंजेंट है, चाहे कोट है, चाहे सीकेंट है और चाहे कोसिकेंट है, ये छह ही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है। और इनको हम कैसे निकालते थे, किस किस के लिए क्या क्या नियम था, वो मैं बता देता हूं आपको। कि आपने ये फॉर्मूला पढ़ा था पंडित बद्री प्रसाद डिवाइड बाय हर हर भोले, ठीक है, यानी परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस अपने पास होता है बेटा साइन। उसके बाद में बेस बाय हाइपोटेनियस अपने पास होता है बेटा कोस। उसके बाद में परपेंडिकुलर बाय बेस ये होता है अपने पास टेंजेंट। और अब इनको पलट देते हैं तो बी बाय पी उल्टा करेंगे तो अपने पास बन जाएगा कोट। एच बाय बी करोगे तो अपने पास क्या बन जाएगा बेटा, वो बन जाएगा सीकेंट। और एच बाय पी करोगे तो अपने पास क्या बन जाएगा बेटा, कोसिकेंट। ये इतने ही छह के छह ट्रिग्नोमेट्रिक अपने पास रेशियोज थे। उम्मीद करता हूं यहाँ तक किसी भी टाइप की कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको एक बात बता दूं बेटा कि जो साइन होता है ना वो कोसिकेंट का रेसिप्रोकल होता है, यानी कोसिकेंट को अगर मैं पलट दूं, उल्टा कर दूं तो मेरे पास क्या बनता है, साइन। देखो यहाँ पर P बाई एच है, यहाँ पर H बाई पी है। उसके बाद में कोस और सीकेंट ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। देखो ये बी बाई एच है तो ये एच बाई बी है, उल्टा है। उसके बाद में लास्ट जो बच गया बेटा वो अपने पास टेंजेंट और कोटेंजेंट, ये दो होते हैं, ये एक दूसरे के उलट होते हैं। तो आपको अगर मैं बोल दूं कि साइन थीटा किसके इक्वल होता है तो आप ये बोल सकते हो कि sir sine theta one by cosecant theta, यानी कोसिकेंट को पलट दूं तो उसके इक्वल होता है, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूं कि कोस किसके इक्वल होता है तो आप बोलोगे वन बाई सीकेंट के इक्वल होता है। ऐसे टेंजेंट पूछूं तो क्या बोलोगे, वन बाई कोट के इक्वल होता है। और अगर कोट पूछूं तो वन बाई टेंजेंट के इक्वल, सीकेंट पूछूं तो वन बाई कोस के इक्वल, और कोसिकेंट पूछूं तो वन बाई साइन के इक्वल, यानी एक दूसरे के अपोजिट ही अपने को बताने हैं। तो अब देखो आपको उम्मीद करता हूं कि यहां पर ये फॉर्मूले तो पता चल ही गया होगा कि साइन थीटा जो होता है वो वन बाय कोसिकेंट थीटा होता है, और कोसिकेंट थीटा किसके इक्वल होता है बेटा, कोसिकेंट थीटा जो होता है वो वन बाय साइन के इक्वल होता है। अब आप सोचोगे सर इसको कैसे देखें, तो इसके नीचे वन कर दोगे तो ये इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा। तो देखो कोसिकेंट की साइन के साथ मल्टीप्लाई आपके पास क्या बन जाएगा बेटा, cosecant theta into sine theta is equal to one की वन से मल्टीप्लाई वन, ठीक है। अब देखो मेरे को क्या चाहिए था, सिर्फ कोसिकेंट, तो ये साइन इधर मल्टीप्लाई में, इधर वाली साइड जाके क्या हो जाएगा बेटा, डिवाइड में, तो अपने पास क्या आ जाएगा, cosecant theta is equal to one by sine theta होता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसे ही अगर मैं पूछूं कि कोस थीटा किसके इक्वल होता है तो आप बोलते हो sir one by secant theta के इक्वल होता है। अगर मैं पूछूं सीकेंट थीटा किसके इक्वल होता है तो आप बोलोगे वन बाय कोस के इक्वल होता है। सेम यही प्रोसेस यूज करेंगे। ऐसे ही बेटा अगर टेंजेंट थीटा आपसे पूछा जाए तो आप बोलोगे वन बाय कोट थीटा के इक्वल होता है, और कोट थीटा अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलोगे वन बाय टेंजेंट थीटा के इक्वल होता है। ये सारे फॉर्मूलाज आपको पता होना चाहिए बेटा, तभी आप जितने भी क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम के अंदर, ठीक है, वो सारे के सारे सोल्व कर पाओगे। उम्मीद करता हूं यहाँ तक किसी भी टाइप की कोई दिक्कत नहीं है आपको। तो अब देखिए हमने क्या क्या पढ़ा है। देखो फॉर्मूलाज यहाँ से लिखते चल, चलते जाना बेटा, आपकी नोटबुक के अंदर राइट डाउन करते जाना। मैंने यहाँ पर भी लिख दिया फॉर्मूलाज, ये लिखूंगा मैं सारे के सारे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप अपनी नोटबुक के अंदर राइट डाउन करते हो ना अपने हाथ से, तो आपको और ज्यादा अच्छे ढंग से याद हो जाते हैं। तो पहला ही फॉर्मूला आपको ध्यान रखना बेटा, साइन थीटा होता है वो वन बाय कोसिकेंट थीटा के इक्वल होता है। पहले तो मैंने आपको सिर्फ ये बताया था कि फॉर्मूलाज कैसे कैसे हैं, क्या क्या कैसे कैसे किसको हम लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में सेकंड अपने पास बेटा कोसिकेंट थीटा जो होगा वो वन बाय साइन थीटा के इक्वल होगा। उसके बाद में अपने पास थर्ड आ जाता है बेटा, कोस थीटा होगा वो वन बाय सीकेंट थीटा के इक्वल, और फोर्थ अपने पास आ जाता है secant theta is equal to one by cos theta. Fifth अपने पास आ जाता है बेटा tangent theta is equal to होता है वन बाय कोट थीटा, और कोट थीटा जो होता है ये सिक्स नंबर कोट थीटा होता है वो वन बाय टेंजेंट थीटा के इक्वल होता है। अब देखो इन छह से छह फॉर्मूले और बनेंगे बेटा। देखो इसको अगर मैं लेके चलूं तो देखो ये कोसिकेंट इधर चला जाएगा, इधर क्या रह जाएगा बेटा वन, यानी ये कोसिकेंट इधर चला जाए, इसके नीचे वन करूं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो कोसिकेंट की साइन से मल्टीप्लाई वन की वन से मल्टीप्लाई, तो आपके पास क्या आ जाएगा बेटा sine theta into cosecant theta is equal to one. ठीक है, तो अब आपको ध्यान में रखना है कि अगर मैं साइन की और कोसिकेंट के आपस में मल्टीप्लाई करवाता हूं तो मेरे पास आंसर क्या होता है, वन होता है। अब आप सोचोगे सर ये कैसे होता है, ये बता देता हूं कैसे होता है। देखो sine theta is equal to अपने पास क्या होता है, यहां से देखो sine theta is equal to क्या होता है बेटा, वो होता है जी वन बाय कोसिकेंट थीटा, और कोसिकेंट थीटा अभी हमने पढ़ा वो किसके इक्वल होता है, वन बाय साइन थीटा। यानी ये साइन थीटा तो है ही, इस कोसिकेंट को मैं क्या लिख दूं, कोसिकेंट को मैं क्या लिख सकता हूं बेटा, वन बाय साइन थीटा। तो यहां पर मैंने लिख दिया मल्टीप्लाई में one by sine theta is equal to क्या है वन, साइन से साइन कैंसिल, आपके पास one is equal to one आ गया कि नहीं आ गया बेटा, आ गया ना। तो ये ही चीज है कि आपको ध्यान में रखना है कि अगर बाय the way आपको ये बोला जाता है कि साइन थीटा इंटू में कोसिकेंट थीटा क्या होता है, तो आपको फटाक से आंसर देना बेटा कि sine theta into cosecant theta one के इक्वल होता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, उम्मीद कर सकता हूं। अब आगे वाला जो फॉर्मूला अपना उसकी तरफ चलते हैं। आगे अपने पास क्या होगा बेटा, सेकंड। देखो इन दोनों से एक फॉर्मूला अपने को क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद में कोस थीटा, तो आपको पता चल गया कि कोस थीटा इंटू में सीकेंट थीटा अगर मैं करूं तो किसके इक्वल आता है, वन के इक्वल, क्योंकि ये कोसिकेंट सॉरी सीकेंट है वो कोस के साथ क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, सेम यही प्रोसेस से। उसके बाद में थर्ड है बेटा अपने पास, वो क्या आता है टेंजेंट थीटा इंटू में cot theta is equal to one होता है। ठीक है बेटा, ये अपने पास कितने हो गए, छह फॉर्मूले तो ये हो गए और तीन ये हो गए, तो छह और तीन कितने हो गए, नौ फॉर्मूला। बिल्कुल सिंपल है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बेटा। ये अपने पास आ चुके हैं नौ फॉर्मूले। अब हम चलते हैं आगे वाली साइड। आगे देखो आपने ऐसे भी फॉर्मूले पढ़े होंगे कि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। ठीक है, ये मैं बताऊंगा बेटा कैसे होता है वन, ये गारंटीड बताऊंगा, लेकिन आपको थोड़ा सा देखना है। अब देखो ये वन कैसे होता है वही हम कर लेते हैं एक बार। देखो ये अपने पास कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है बेटा, ये ए है, ये बी है और ये सी है। ठीक है, अब अगर मैं बोलूं कि ये दोनों साइन और कोस की बात चल रही है तो सबसे पहले मैं साइन थीटा निकालता हूं। बेटा देखो, ना तो मैंने बोला साइन ए एंगल, ना ही बोला मैंने साइन सी एंगल, तो सिर्फ थीटा बोला है। तो जो आपको बेस दिख रहा है वो बेस लेना है, जो वर्टिकली यानी जो परपेंडिकुलर दिख रहा है वही परपेंडिकुलर लेना है। अगर आपको ये एंगल पूछा जाता तो ये परपेंडिकुलर होता, और अगर एंगल ए पूछा जाता तो ये परपेंडिकुलर होता, लेकिन अभी अपने को ये बेस दिख रहा है और ये परपेंडिकुलर, तो ये लेके हम चलेंगे। फॉर्मूला क्या है बेटा, पंडित बद्री प्रसाद डिवाइड बाय हर हर भोले। ठीक है, अब देखो साइन क्या होता है बेटा, पी बाय एच। तो देखो पी, पी तो अपने पास क्या होगा बेटा, ये परपेंडिकुलर यानी A B by H, H क्या है बेटा अपने पास हाइपोटेन्यूज, अपने पास क्या आ जाएगा ए सी, कोई दिक्कत नहीं है, उम्मीद कर सकता हूं। ठीक है, उसके बाद में हम निकालते हैं बेटा कोस थीटा। कोस थीटा अगर मैं निकालूंगा तो देखो कोस क्या था बेटा बी बाय एच, तो बी मेरे पास क्या बेटा बी सी, और एच मेरे पास कितना बेटा ए सी। अब देखो अपने को पता चला कि sine square theta plus cos square theta करूं तो वन आना चाहिए, यानी इसका भी स्क्वायर करूं इसका भी स्क्वायर करूं तो वन आना चाहिए। तो देखो साइन स्क्वायर इसका मतलब मेरे को क्या पता चल गया बेटा A B by A C का स्क्वायर करना है, तो ए बी का स्क्वायर अलग हो गया ऊपर, नीचे ए सी का स्क्वायर अलग हो गया, प्लस में कोस स्क्वायर यानी बी सी का स्क्वायर और ए सी का स्क्वायर अलग अलग करते हैं, तो अपने पास आ गया बेटा बी सी का स्क्वायर डिवाइड बाय अपने पास दोबारा आ गया ए सी का स्क्वायर, और इज इक्वल टू आंसर कितना आना चाहिए वन। तो ही हम बोल सकते हैं ना कि ये फॉर्मूला जैसे बना है। ठीक है, अब देखो आपने ये कौन सी ट्रायंगल ली है बेटा, ये आपने ट्रायंगल ली है राइट एंगल ट्रायंगल, और राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर क्या होता है, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, यही होता है। तो hypotenuse square is equal to perpendicular square plus में बेस स्क्वायर। हाइपोटेनियस अपने पास कितना है बेटा ए सी, यानी ए सी का square is equal to P, P कितना बेटा अपने पास ए बी, तो अपने पास आ जाएगा ए बी का स्क्वायर प्लस में बी, बी का मतलब बेस, यानी अपने पास क्या आ गया बेटा बी सी का स्क्वायर। ये आगे अपने काम आएगा बेटा अभी। अब देखो अगर मैं इसका एलसीएम ले लूं तो एलसीएम मेरे पास कितना आएगा, वो आएगा जी ए सी का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर से ए सी का स्क्वायर कैंसिल, अपने पास क्या रहेगा बेटा ए बी का स्क्वायर, ठीक है जी, प्लस में ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर दोबारा कैंसिल हो गया, तो अपने पास क्या बन गया B C square is equal to क्या आना चाहिए वन। अब देखो ए बी स्क्वायर प्लस में B C square, A B square plus में बी सी स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूं ए सी का स्क्वायर, यानी ये दोनों मिलके क्या बन गए अपने पास बेटा ए सी का square divide by A C square है ही, इज इक्वल टू क्या रह जाएगा, ये आपस में कैंसिल, तो वन इज इक्वल टू वन आ गया कि नहीं आ गया। तो आपको पता चल गया कि sine square theta साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। ठीक है बेटा, उम्मीद करता हूँ ये फॉर्मूला कैसे बना ये आपकी समझ में आया, हंड्रेड परसेंट गारंटी से कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। ठीक है बेटा, ऐसे ही ये फॉर्मूला है तो मैं लिखवा देता हूँ बेटा कौन कौन से फॉर्मूला बनने हैं। तो अपने पास पहला फॉर्मूला आता है क्या कि sine square theta plus cos square theta is equal to one. अब इससे दो फॉर्मूला और बनेंगे, वो कौन कौन से? अगर मैं सिर्फ साइन स्क्वायर की वैल्यू निकालूं तो sine square theta is equal to one, और ये बेटा कोस स्क्वायर थीटा इधर वाली साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, तो माइनस का हो गया कोस स्क्वायर थीटा। ठीक है जी। उसके बाद में थर्ड, अगर मैं सिर्फ कोस स्क्वायर की वैल्यू निकालना चाहूं तो साइन स्क्वायर उधर चला जाएगा, यानी वन माइनस में अपने पास आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, कोई दिक्कत नहीं है। ये तीन फॉर्मूला बन गए। उसके बाद में चौथा फॉर्मूला आता है बेटा, वो आता है अपने पास सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस में tangent square theta is equal to one. ये भी क्या होता है, secant square theta minus tangent square theta is equal to one होता है। और ये वैसे ही होता है जैसे हमने sine square theta plus cos square theta को वन प्रूव किया था अभी थोड़ी देर पहले। ठीक है बेटा। उसके बाद में पांचवा फॉर्मूला यहाँ से क्या बनेगा बेटा, अगर मैं सीकेंट स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूं तो बन जाएगा वन प्लस में टेंजेंट स्क्वायर थीटा। और अगर बाय द वे मैं सिर्फ टेंजेंट स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूं, अब देखो बेटा टेंजेंट स्क्वायर की चाहिए, माइनस का टेंजेंट है ना ये, अगर मैं इसको इक्वल से दूसरी साइड लेके जाऊंगा तो ही क्या होगा, प्लस का होगा, यानी ये तो इधर चला गया तो वन कहाँ जाएगा बेटा, इधर वाली साइड, यही बात है। तो अपने पास क्या रह जाएगा, सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस में वन। ये अपने पास तीन फॉर्मूला और बन गए। ठीक है बेटा। उसके बाद में आगे चलते हैं। उसके बाद में सातवां फॉर्मूला अपने पास बनता है बेटा कि cosecant square theta minus cot square theta is equal to one होता है। आठवां फॉर्मूला क्या बनेगा बेटा, cosecant square theta is equal to one plus में कोट स्क्वायर थीटा। और नाइन्थ अपने पास बन जाएगा बेटा वो क्या कि अगर मैं कोट स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूं तो मेरे पास बन जाएगा कोसिकेंट स्क्वायर थीटा माइनस में वन। ये अपने पास नौ फॉर्मूलाज बन चुके हैं। देखो बेटा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कौन कौन से करवाए थे, देखो ये तो हमने पढ़ा था। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि कोसिकेंट का उल्टा one by sine theta, cos cos theta क्या होता है one by secant theta, secant one by cos, tangent one by cot, cot one by tangent, यही बताया था। उसके बाद में हमने ये फॉर्मूला पढ़े थे कि sine theta one by cosecant, ये सारे के सारे फॉर्मूले छह के छह थे और इनसे तीन और बने थे कि साइन और कोसिकेंट की अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास क्या बनेगा बेटा, वन बनेगा। कोस और सीकेंट की मल्टीप्लाई कर दूं तो वन बनेगा, टेंजेंट और कोट की मल्टीप्लाई कर दूं तो वन बनेगा।
बेटा ये फॉर्मूले है ना, अगर आपको अच्छे ढंग से पता है, याद होंगे, तो आप जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एक मिनट में सोल्व कर दोगे, सेकंडों में ही सोल्व कर दोगे इसको। लेकिन अगर आपके फॉर्मूले याद नहीं है तो आप जितना मर्जी कोशिश करते रहें आपसे क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा, ठीक है। तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में हमने पढ़ा बेटा कि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है, और ये भी मैंने आपको बताया कि वन होता कैसे है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया है। उसके बाद में हमने नौ फॉर्मूला और पढ़े, यानी टोटल अपने पास ये बेटा यहाँ से छह और तीन नौ और नौ, कितने फॉर्मूला हो गए अपने पास, अठारह फॉर्मूला हो गए। और एक भी फॉर्मूला ऐसा नहीं है जो आपको समझ में ना आए, जो आपको पता ना हो, लेकिन इसके लिए मेहनत करना है बेटा। जहां जो फॉर्मूला, मैं ये कहता हूं कि अगर आपको ऐसा लगे कि ये आपको याद नहीं होता, तो मैं भी कह रहा हूं कि बेटा आपको याद करना ही नहीं है, रटना नहीं है बिल्कुल भी। आपको सिंपल सा काम करना है, जहां पर भी, जहां पर भी फॉर्मूला यूज होता है, जहां पर भी फॉर्मूला यूज होता है, आप एक काम करना, नोटबुक के अंदर राइट डाउन तो कर ही रखा होगा आपने, ठीक है। तो जहां जो फॉर्मूला आता है यूज, उसमें क्या करना है, उस जगह वो फॉर्मूला लिख देना है। मान लो आपका यूज हो रहा था साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta is equal to one, ये फॉर्मूला यूज हो रहा है यहाँ पर किसी भी सम के अंदर, तो आपको मैं कह रहा हूं कि याद करना नहीं है, रटना नहीं है, बस उस जगह वो फॉर्मूला लिख देना, ठीक है। देख देख के लिखते जाओ भले, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो आपको secant square theta minus tangent square theta is equal to one वाला फॉर्मूला यूज करना है, तो वहां देखे देख के लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। पांच या सात बार आप देख देख के भी लिखोगे ना बेटा, तो ये फॉर्मूला अपने आप आपके माइंड में बैठ जाएंगे, ठीक है। रटना नहीं है, मैं गारंटी लेता हूं बेटा कि अगर आपने सिर्फ और सिर्फ राइट डाउन ही किया ना, तो आपको ये अच्छे ढंग से याद हो जाएंगे। अब आता है बेटा नेक्स्ट, वो देखो उसमें से और भी फॉर्मूलाज बनते हैं, कौन कौन से। आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा कि sine ninety, ninety minus theta is equal to होता है बेटा cos theta. Cos ninety minus theta होता है, वो होता है बेटा आपके पास साइन थीटा, ठीक है। साइन कोस कोस टेन, ये ये चलते जाएंगे बेटा। टेंजेंट 90 माइनस थीटा होता है, वो होता है आपके पास cot theta. Cot 90 minus theta होता है, वो होता है बेटा आपके पास टेंजेंट थीटा। और सीकेंट 90 माइनस थीटा होता है, वो आपके पास होता है बेटा कोसिकेंट थीटा। और कोसिकेंट 90 माइनस cosecant 90 minus theta हो तो वो आपके पास होता है सीकेंट थीटा। ये छह फॉर्मूला और आपको याद रखने हैं। Sine 90 minus theta cos theta, cos 90 minus theta sine theta, tangent 90 minus theta cot theta, cot 90 minus theta tangent theta, secant 90 minus theta cosecant theta, cosecant 90 minus theta secant theta. अब कई बार क्या होता है बेटा कि आपने ये देखा होगा कि जैसे यहाँ पर ऐसे लिख दिया साइन 180 प्लस में थीटा या माइनस में थीटा, ठीक है, कोस 180 प्लस माइनस थीटा, यानी ये चेंज होंगे। अब देखो यहाँ पर साइन थीटा का साइन थीटा ही आएगा, यहाँ पर भी साइन सॉरी कोस थीटा तो कोस थीटा आएगा, वो अलग बात है कि ये हो सकता है प्लस का है या माइनस का है, वो अलग बात है। तो ये कब कब चेंज होंगे और कब कब चेंज नहीं होंगे वो आपको ध्यान में रखना है। तो बेटा आपको क्या दे, देखना है कि जैसे आपके पास ये लिखा हो कि साइन, और यहाँ पर आपको अगर लिखा हो 90 या लिखा हो बेटा 270, ठीक है, या तो लिखा हो 90 या लिखा हो 270, तो जो trigonometry रेशियो है वो चेंज होगा, यानी साइन कोस बनेगा, कोस साइन बनेगा, टेंजेंट कोट बनेगा, कोट टेंजेंट बनेगा, सीकेंट कोसिकेंट बनेगा, कोसिकेंट सीकेंट बनेगा। यानी आपको ध्यान में क्या रखना है कि अगर आपके पास 270 प्लस माइनस थीटा बने या 90 प्लस माइनस थीटा बने तो चेंज करना है, यानी बदलना है। बदलने का मतलब साइन को कोस में, कोस को साइन में, टेंजेंट को कोट में, कोट को टेंजेंट में, सीकेंट को कोसिकेंट में, कोसिकेंट को सीकेंट में, ये ऐसे बदलने हैं। और अगर बाय द वे यहाँ पर इस 90 और 270 की जगह अगर आपके पास आ जाए 180 या 360, तो आपको trigonometry रेशियो चेंज नहीं करना है। बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। 90 और 270 आ जाए तो चेंज करना है, और 180 और 360 आ जाए तो चेंज नहीं करना। हाँ, साइन हो सकता है, जैसे साइन मतलब चिन्ह जो उसके आगे प्लस का आता है कि माइनस का आता है, वो चेंज हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ये छह फॉर्मूले और बताएं। अब आता है बेटा कि मैंने अभी बताया कि हो सकता है कि वो साइन प्लस का आए उसके आगे या माइनस का आए, तो वो कैसे पता चलेगा? तो सिंपल सा तरीका है इसका, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आगे हम चलते हैं, तो देखो आपको ये तो पता ही है बेटा कार्टेशियन प्लेन होता है, ये अपने पास एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं बेटा क्वाड्रेंट। ये चार क्वाड्रेंट है अपने पास, फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये अपने पास आ गया बेटा सेकंड क्वाड्रेंट, ये अपने पास आ गया थर्ड क्वाड्रेंट, और ये अपने पास आ जाता है फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। आपको एक फॉर्मूला याद रखना है बेटा, क्या? After school, after school to college.
ठीक है, ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, यहां से चलना है। आफ्टर के बाद स्कूल, यानी स्कूल के बाद टू कॉलेज, कॉलेज में जाना है। बस ये तो आपको पता ही है, कोई दिक्कत नहीं है। स्कूल के बाद यानी आपकी जैसे प्लस टू कंप्लीट हो जाती है तो कहाँ जाओगे, कॉलेज के अंदर एडमिशन लोगे, आईटीआई में एडमिशन लोगे, जहां मर्जी। तो देखो यहां से लेके ये जीरो डिग्री और ये अपने पास आ जाए बेटा, कितना हो गया यहां से यहां तक नब्बे डिग्री, और यहां से नब्बे से इस पॉइंट तक कितने आ गए बेटा अपने पास एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी से यहां पर क्या बन गया बेटा अपने पास दो सौ सत्तर, और ये दो सौ सत्तर से इस जगह चले गए तो कितना बन गया अपने पास थ्री सिक्सटी। यानी आपको ध्यान में रखना है जीरो डिग्री और थ्री सिक्सटी एक ही पॉइंट पर होता है। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आता है कि साइन, कोस, टेंजेंट, कोटेंजेंट, सीकेंट और कोसिकेंट। अब मैं आपको यहां पर सारे के सारे फॉर्मूला बता दूंगा बेटा। देखो अगर बाय द वे यहां पर आ गया मान लो 90 प्लस थीटा, 90 प्लस थीटा का मतलब 90 में कुछ जोड़ा जा रहा है तो 90 तो यहां तक हो ही गया, इस पॉइंट तक। 90 कहां तक हो गया आपको पता चल रहा होगा बेटा, 90 कहां तक हो गया बताओ, 90 हो गया अपना इस पॉइंट तक कितना हो गया 90 हो गया, इस पॉइंट तक कितना हो चुका है नब्बे हो गया। नब्बे में कुछ ऐड कर रहा हूं, देखो प्लस लिखा है मैंने, ये प्लस लिखा है ना, तो इसका मतलब कुछ जोड़ा है, तो जोड़ा है तो किस में चला जाएगा, वो चला जाएगा जी अपने पास सेकंड के अंदर। और आपको मैंने बताया बेटा कि नब्बे हो या दो सौ सत्तर हो तो बदलेगा, तो यानी साइन मेरे पास क्या बन जाएगा बेटा, कोस थीटा बन जाएगा। अब देखते हैं कि ये सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया तो कैसे कैसे चेक करना है कि प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा। तो ये जो आफ्टर है ना बेटा, इसका ए उठा लो, ये एस है तो इसका स्कूल से एस उठा लो, टू से टी उठा लो और कॉलेज से सी उठा लो। तो देखो ए का मतलब ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव बेटा अभी हमने देखा और पहले भी हमने देखी होगी ये वैल्यू जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, इनमें कहीं भी माइनस की वैल्यू नहीं आती, किसी भी trigonometry रेशियो की नहीं आती ना। तो इसका मतलब जीरो से लेके नब्बे तक सारे के सारे trigonometry रेशियो सेम यानी प्लस के रहते हैं। अब आता है सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड में देखो बेटा अपने पास है क्या, साइन है ना, इसको उसको नहीं देखना, साइन को देखना है। साइन सेकंड के अंदर देखो तो एस है तो एस का मतलब साइन, और साइन का उल्टा क्या होता है बेटा कोसिकेंट, यानी सिर्फ साइन और साइन का उल्टा क्या होता है कोसिकेंट। ये दो ही पॉजिटिव रहेंगे यानी प्लस के रहेंगे, बाकी सारे नेगेटिव।
तो सेकंड में अपने पास साइन आ गया, साइन का उल्टा कोसिकेंट यानी साइन पॉजिटिव, यानी ये पॉजिटिव ही रहेगा। इस कोस को नहीं देखना है, इस साइन को देखना है जो अपने पास पहले दे रखा था। तो साइन पॉजिटिव होता है सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर, ठीक है जी। उसके बाद में कोस 90 प्लस थीटा, अब देखो बेटा मेरे को इस बात का पता है कि कोस 90 प्लस थीटा बनेगा तो साइन थीटा, लेकिन कौन से क्वाड्रेंट में चला गया, सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट में कोस क्या होता है, नेगेटिव, तो आगे साइन आ जाएगा बेटा माइनस का, ठीक है। उसके बाद में tangent 90 plus theta, tangent 90 plus theta ये तो पता ही है कि कोट थीटा बनेगा। अब देखते हैं कौन से क्वाड्रेंट के अंदर है, सेकंड में। सेकंड में साइन और कोसिकेंट दो ही पॉजिटिव है, बाकी सारे नेगेटिव है, यानी कोट सॉरी टेंजेंट भी क्या आ जाएगा बेटा, नेगेटिव आ जाएगा। उसके बाद में कोट 90 प्लस थीटा ये मेरे पास बनेगा टेंजेंट थीटा, लेकिन किसका बनेगा, सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसिकेंट पॉजिटिव, बाकी सारे नेगेटिव, तो कोट क्या हो जाएगा, नेगेटिव। ऐसे ही सीकेंट 90 प्लस थीटा क्या होता है बेटा, वो मेरे पास बनेगा कोसिकेंट थीटा। अब देखो सीकेंट देखना है अपने को, तो सीकेंट इसके अंदर क्या होता है बेटा, नेगेटिव होता है, तो आगे साइन माइनस का। और कोस 90 प्लस थीटा क्या होगा बेटा मेरे पास, वो होगा जी सीकेंट थीटा। और सीकेंट थीटा ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में कोसिकेंट क्या था बेटा, प्लस का, तो ये प्लस का ही रहेगा। यानी ये देखो दो ही प्लस के आए हैं, साइन और कोसिकेंट, बाकी सारे क्या हो गए बेटा अपने पास माइनस के आए हैं। कोई दिक्कत नहीं है, पक्का समझ में आ रहा होगा उम्मीद करता हूं, ठीक है। इसी तरीके से सारे सम सोल्व करेंगे बेटा, बस थोड़ा सा ध्यान से देखते जाना है, ठीक है। अब हम करते हैं बेटा आगे और जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, जैसे अपने पास ये एंगल बनते हैं, जैसे अभी तो हमने 90 प्लस थीटा वाला किया था, ठीक है। हो सकता है कि अपने पास 360 वाला आ जाए, या अपने पास ऐसा आ जाए कि 180 वाला आ जाए, 270 वाला आ जाए, तो उसको कैसे हम सोल्व करेंगे वो ध्यान से देखना है। बिल्कुल आसान तरीके से करेंगे बेटा, बस जुड़े रहना है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो थंब इंप्रेशन यानी लाइक का बटन जरूर प्रेस करना है बेटा, और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना है, क्योंकि आप जितना फायदा उठा रहे हो इन लेक्चर्स का, उतना फायदा आपके यार दोस्त भी उठाएं, ये ध्यान में रखना बेटा, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं होगी किसी भी टाइप की, अगर कोई दिक्कत हो तो बेटा बेझिझक कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर देना बेटा, ठीक है। किसी भी टाइप की कोई टेंशन नहीं रखनी है, और अगर बाय the way tension हो भी जाती है तो वो मेरे को दे देना कि सर ये लो आपकी टेंशन पकड़ो। देखो साइन नाइनटी सॉरी साइन 180 माइनस में थीटा अगर हो तो क्या होता है, तो देखो मैंने बताया कि 90 पर 90 प्लस माइनस थीटा हो तो बदलेगा, और 270 प्लस माइनस थीटा हो तो बदलेगा, चाहे प्लस का हो चाहे माइनस का, अपने को कोई लेना देना नहीं है। 90 आ गया 270 आ गया तो वहां पर बदलना ही बदलना है, यानी साइन कोस में कोस साइन में ऐसे बदलेगा। तो 180 माइनस में थीटा क्या बनेगा बेटा मेरे पास, तो साइन थीटा ही बनेगा। अब देखो थोड़ा सा ध्यान से देखना बेटा, ये चीज थी, और ये अपने पास आ गया 90, ये आ गया 180, ये 0 और 360 यहीं पर होगा, ये 270। तो 180 में से ये 180 है, 180 में से कुछ माइनस किया है, माइनस अगर मैं करूंगा तो बेटा उल्टा चलना है, ध्यान रखना। एक होता है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज का मतलब घड़ी ऐसे चलती है ना, ऐसे चलती है इधर, आपको चलना है एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज का मतलब ऐसे चलना है उल्टा ऐसे, ठीक है, इधर वाली साइड, तो प्लस रखना है। और अगर आपको उल्टा चलना पड़ जाए तो क्या करना, माइनस। तो 180 में से कुछ माइनस किया है, कम किया है, तो कौन से क्वाड्रेंट में आ गया, सेकंड में। तो सेकंड में साइन क्या होता बेटा, साइन क्या था पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव ही रहेगा। अब कोस आ गया 180 माइनस में थीटा आ गया, तो 180 माइनस थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में कोस क्या होता है बेटा, माइनस में, तो कोस थीटा तो आएगा लेकिन माइनस का। ऐसे ही टेंजेंट भी आप देख लोगे, कोट भी देख लोगे, सीकेंट भी देख लोगे। अब हम करते हैं बेटा, अगर बाय the way यहां पर आ जाता 270 प्लस थीटा, तो आपको पता चल गया कि 270 में कुछ ऐड कर रहे हैं, तो कुछ ऐड कर रहे हैं तो कौन से क्वाड्रेंट में, फोर्थ में। 270 दे रखा है तो इसका मतलब कोट बनेगा ही बनेगा। कौन से क्वाड्रेंट में बेटा, फोर्थ में। फोर्थ में क्या होता है बेटा, सी, सी यानी कोस और कोस का उल्टा सीकेंट, ये दो ही पॉजिटिव, बाकी सारे नेगेटिव, तो टेंजेंट क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। अगर यही ऐसे आ जाता 270 माइनस थीटा, तो आपको पता है बेटा 270 में से कुछ माइनस किया तो कौन से क्वाड्रेंट में आ गया, थर्ड में। तो अपने पास ये टेंजेंट बना तो कोट है, कोट ही बनेगा क्योंकि 270 है। थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में टी, टी का मतलब 10 और 10 का उल्टा कोट, ये दो ही पॉजिटिव, यानी ये अपने पास पॉजिटिव वैल्यू आती है टेंजेंट की, ठीक है बेटा। अब अपने पास आता है बेटा 360 माइनस थीटा, 360 माइनस थीटा, इसका मतलब 360 में से कुछ माइनस किया है तो कौन से क्वाड्रेंट में है, वो अपने पास है बेटा फोर्थ में, फोर्थ में, ठीक है जी। कोट का कोट ही रहेगा, क्यों रहेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि 90 और 270 पर तो बदलेगा, 180 और 360 पर नहीं बदलेगा, कोट का कोट ही रहेगा। कोट फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर देखो 360 में से कुछ माइनस किया तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया, फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है बेटा, ये माइनस का होता है, ठीक है। अगर ये हो जाता प्लस, बाय द वे क्या हो जाता प्लस, तो अपने पास कोट का कोट ही रहता। कौन से क्वाड्रेंट में चला गया, 360 में कुछ ऐड किया है तो कौन से क्वाड्रेंट में, फर्स्ट में चला गया, और फर्स्ट में कोट क्या होता है बेटा, पॉजिटिव होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे ही 360 प्लस में थीटा अगर मैं कर दूं तो देखो सीकेंट 360 प्लस में थीटा आएगा तो सीकेंट थीटा ही प्लस में किया तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सीकेंट किया तो पॉजिटिव, अगर ये आ जाता माइनस तो मेरे पास क्या बनता बेटा, सीकेंट थीटा ही बनता, लेकिन फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो अपने पास क्या रहता, ये भी प्लस का हो जाता। तो उम्मीद कर सकता हूं यहां तक किसी भी टाइप की आपको कोई दिक्कत नहीं हुई है। ये बिल्कुल बेसिक बेसिक फॉर्मूला मैंने आपको बताए हैं।
और भी हाई लेवल के फॉर्मूलाज होंगे बेटा, वो भी जहां जहां जो जो यूज होगा, कैसे कैसे यूज होंगे, कैसे वो फॉर्मूलाज बने, वो सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। तो इसी तरीके से जुड़े रहना बेटा। तो मिलते हैं कल नए लेक्चर में, तब तक आप सभी स्टूडेंट्स का थैंक यू।